एक वर्सटाइल सिंगर जिनों ने अपनी आवाज से सुनने वालों को अपना आशिक बना लिया जिनके गाये गानों का सुरूर हर उम्र के लोगों पर छाया रहा तो इसे सुनकर भूतों के भी दोड़े चले आने की खबरें सुर्खिया बनी इनके कंपोज किये म्यूजिक ने बॉलिवुड के म्यूजिक इंडस्ट्री को अपलिफ्ट करने का काम किया तो वहीं इनके गाने टैक्सी, बस, कार, क्लब, गली मुहले हर जगा रीपीट मोड पर बज़ते रहे लेकिन क्या आप जानते हैं कि क्यों इस संगीत से गहरा नाता होने के बावजूर ये कभी संगर बनना ही नहीं चाहते थे और क्या आप यकीन करेंगे कि इन्होंने महस 21 साल की उम्र में शादी कर ली फिर बेटे के बड़े होने के बाद पतनी को छोड़कर अपनी गॉल्फरेंड से दूसरी शादी रचा ली और क्यों ताबर तोड हिट गाने देने के बावजूद इन पर नाक से गाने यानि नैजल वोईस होने के आरोप लगते रहे और क्यों सोनो निगम आशा भोसले बोनी कपूर के साथ ही फिल्म इंडस्ट्री के कई दिगज कलाकारों के साथ हमेशा इनका 36 का अकडा रहा बताएंगे और भी बहुत कुछ आप बने रहे हैं हमारे साथ दोस्तों आज हम बात कर रहे हैं सिंगर, राइटर, कंपोजर और एक्टर एक बेहत वर्सेटाइल कलाकार हिमेश रिशमिया की हमेश रिशमिया ने अपनी आवाज के दम पर देश ही नहीं बलकि विदेशों में भी फैंस के दिल पर राज किया है इनके गानों में आज भी लोगों को नबे के दशक की जलक देखने को मिलती है हमेश ने एक से बढ़ कर एक कई बहतरीन गाने लिखे हैं और अपनी आवाज से उन्हें सजाया भी है हलाकि अपने गानों के लिए हमेश ने जितनी सूर्खियां बटोरी उतना ही ये विवादों को लेकर भी चर्चा में बने रहे तो इससे पहले की हमेश से जुड़ी कॉंट्रोवर्सी की बात करें चलिए जानते हैं कि इन्होंने शुरुवात कहां से की कौन इन्हें बॉलिवुड में लेकर आया और कैसे ये सब के चाहे थे सुपर स्टार बन गे हमेश रिशमिया का जन्म 23 जुलाई 1978 को एक गुजराती परिवार में हुआ था इनके पिता फिपिन रिशमिया मशूर संगीत निर्देशक रहे हलाकि हमेश जब 11 साल के थे तभी इन्होंने अपने भाई को खो दिया खेर बड़े होने के बाद हमेश ने जी टीवी पर अंदाज, अहा, अमन, आशिकी, अमर प्रेम और जान जैसी टीवी श्रिंक लाओं का निर्मान शुरू किया और इनमें से कुछ के लिए टाइटिल ट्रैक भी बनाए इसी दोरान 1990 के दशक में हमेश के पिता सलमान खान के साथ मिलकर एक फिल्म बनाने वाले थे लेकिन किसी कारण से इसका प्रोडक्शन बीच में ही रुक गया हलाकि इस फिल्म के लिए बनाए हमेश रिशमिया की एक गाने को जब सलमान खान ने सुना तो वो बेहत प्रभावित हुए और उन्होंने हमेश को अपनी आगे की किसी फिल्म के लिए संगीत तयार करने का वादा कर दिया यह मौका हमेश को साल 1998 में आई सलमान खान की फिल्म प्यार किया तो डरना क्या में मिला और इसी फिल्म से हमेश ने एक संगीत कार के रूप में अपने करियर की शुरुआत की इस फिल्म के लिए लिखे इनके गाने प्यार किया तो डरना क्या और तुमपर हमें अटके यारा जबर्दस हिट रहे और हिमेश का फिल्मी करियर चल पड़ा इसके बाद हिमेश ने दूसरे संगीत कारों के साथ मिलकर फिल्म बंधन और हेलो ब्रदर के लिए संगीत तयार किया लेकिन सोलो म्यूजिक डारेक्टर के रूप में इनकी पहली फिल्म सल्मान खान की दूलहन हम ले जाएंगे रही हलाकि हिमेश को as a सोलो म्यूजिक डारेक्टर प्रसिद्धी तब मिली जब इन्होंने साल दोहजार दो में आई फिल्म हमराज के लिए संगीत तयार किया तूने जिंदगी में आके जिंदगी हो इस फिल्म के सभी गाने हिट रहे और इसके लिए हिमेश को बेस्ट म्यूजिक डारेक्टर के फिल्म फेर अवार्ड के लिए भी नॉमिनेट किया गया साल दोहजार तीन में हिमेश ने फिल्म चुरा लिया है तुमने फुट पाथ तेरे नाम और जमीन में म्यूजिक दिया बैसे तो इन सभी फिल्मों के गाने हिट रहे लेकिन फिल्म तेरे नाम में कंपोज किये इनके गानों ने हर तरफ तहल का मचा दिया इस फिल्म में अपने गानों के लिए हिमेश ने कई बुरसकार जीते जिनमें सर्वस्रिष्ट संगीत निर्देशक के लिए जी सिने अवार्ड और स्क्रीन अवार्ड शामिल रहे साल 2004 में हिमेश ने फिल्म बरदाश्ट, रन, टारजन दवॉंडर कार, एतराज और दिल मांगे मूर जैसे कई फिल्मों में अपना संगीत दिया जिनमें फिल्म एतराज के गानों को लोगों ने सबसे ज्यादा पसंद किया बताया जाता है कि हमेश रिशमिया कभी सिंगर बनना ही ने चाहते थे, लेकिन इनके पिता चाहते थे कि हमेश सिंगर बने अपने पिता की इसी इच्छा को पूरे करने के लिए हमेश ने कड़ी मेहनत की और साल 2005 में आई फिल्म आशिक बनाया आपने में म्यूजिक कंपोजिशन के साथ ही सिंगिंग में भी हाता अजमाया और इस फिल्म के तीन गानों में अपनी आवाज दी दिल्लगी में आपकी कशिश और फिल्म का टाइटिल सौंग आशिक बनाया आपने गाने में इनकी आवाज को लोगों ने खुब पसंद किया और ये गाने हर म्यूजिक चार्ट में टॉप करने लगे फिल्म में इनके गानों के लिए हिमेश को उस साल के बेस्ट मेल प्लेबैक सिंगर फिल्म फेर आईफा और जी सिने अवार्ड से भी नवाजा गया इसके बाद एस अ प्लेबैक सिंगर भी हिमेश का करियर चल पड़ा और साल 2006 में इनोंने अक्सर हम को दिवाना कर गए फिर हेरा फेरी दिल दिया है और आपकी खातिर समेत 12 फिल्मों को म्यूजिक देने के साथ ही इनके गानों में भी अपनी आवाज दी वैसे तो इन सभी फिल्मों में गाए हिमेश के सभी गाने हिट रहे लेकिन इन में अक्सर और दिल दिया है के गाने सुनने वालों की जुबान पर चड़ गए साल 2007 में जहां इन्होंने एक तरफ नमस्ते लंदन, फूल और फाइनल, अपने और वेलकम जैसे फिल्मों को संगीत बद कर इनके गानों में अपनी आवाज से चार चान लगा दिया तो वहीं इसी साल इन्होंने फिल्म आपका सुरूर से अपने एक्टिंग करियर का भी आगास किया ये एक म्यूजिकल रूमैंटिक थ्रिलर फिल्म रही और बताया गया कि इस फिल्म की कहानी हिमेश की जीवनी पर ही आधारी थी हलाकि हमेश की एक्टिंग को लोगों ने इनके गानों जितना पसंद नहीं किया और करीब 25 करोड रुपे की कमाई कर फिल्म से में हिट रही साल 2008 के बाद जहां हिमेश फिल्म कर्ज, रेडियो, कजरारे और खिलाडी 786 जैसी फिल्मों में गाने के साथ साथ एक्टिंग करते नजर आए तो इसके साथ ही इन्होंने दूसरी फिल्मों में एस अ सिंगर और म्यूजिक डिरेक्टर अपने काम को जारी रखा साल 2012 में आई फिल्म बोल बच्चन, सनफ सरदार और खिलाडी 786 में गाए इनके ज्यादातर गाने एक बार फिर सूपर हेट साबित हुए इसके बाद साल 2014 में फिल्म अक्शन जैक्सन और साल 2016 में तेरा सुरूर के गाने भी हिट रहे दोस्तो हिमेश रिशमिया का स्टाडम ऐसा रहा कि ये दावा कि ये जाने लगा कि इनके गाने सुनकर भूत भी आ जाते हैं दरसल ये दावा हिमेश के गाने जलक दिखलाजा को ले करके किया गया था कहा गया कि इस गाने के आखरी लाइनों में आजा आजा आता है जिससे बोलने से भूत भी आपके सामने आ जाते हैं ऐसी कई अफवाहों को समय काफी हवा मिली इतना ही नहीं कुछ लोगों को इस गाने को सुनने में भी डर लगने लगा और भूतों को बुलावा देने के नाम पर लोगों के बीच ये खौफ का कारण बन गया खबरों की माने तो इस गाने से जुड़ी एक ऐसी ही नियूज ने इस बात को और गर्मा दिया कि सच में ये गाना हॉंटेड है बताया जाता है कि गुजरात के एक गाउं में 25 साल के फिरोज ठाकोर नाम के एक शक्स ने देर शाम ये गाना गाया जिसके बाद से उसकी तबियत बिगड़ने लगी वो अजीवों गरीब हरकते भी करने लगा हलाकि इस खबर के वायर होने के बाद उसके बड़े भाई ने इस बारे में बात करते हुए बताया कि उस दिन उसने बहुत जादा खा लिया था जिसकी वज़ा से उसकी तबियत बिगड़ गई होगी हलाकि चश्मदीदों के मताबिक वो शक्स नॉर्मल तब हुआ जब उसे किसी मौलाना के पास ले जाकर जाड़ फूंक कराया गया खैर सच्चाई क्या रही कहना मुश्किल है लेकिन इस दौरान अंधविश्वास का दौर काफी तेज रहा हलाकि इसके बाद धीरे धीरे हिमेश के गानों का क्रेज कम होता चला गया एक्सपर्ट्स की माने तो जहां एक तरफ इन्हें अरिजीत सिंग जैसे टैलेंटेड और वर्सेटाइल सिंगर से स्ट्रॉंग कॉंपटिशन मिल रहा था तो वही इनके जादतर गाने अब एक जैसे ही होने लगे थे या फिर इनके ही किसी पुराने गाने का रिमेक होते थे कहा जाता है कि किसी भी कलाकार का एक एरा होता है और हिमेश अपने समय में सूरँज जैसे चमके और उस दोरान कॉम्पटीटर्स इनके आगे पानी मानते नजर आए जहां सल्मान खान की मदद से ये इंडस्ट्री में इस्टैबलिश हुए तो वहीं इनके बनाए गानों से फिल्म तेरे नाम के जरिये सल्मान को भी कमबैक करने में काफी मदद मिली वहीं इमरान हाश्मी के साथ भी इनकी जोड़ी बेहत काम्याब रही जलक दिखला जा आशिक बनाया आपने और आपकी कशिश जैसे गाने इतने हिट हुए कि इन्होंने हिमेश के साथ ही इमरान हाश्मी के करियर को भी सफल बनाने में महत्वपूर्ण भोमिकाने बाई खैर, म्यूजिक, एक्टिंग और सिंगिंग के अलावा हिमेश नीजी जिन्दगी को ले कर भी खूब चर्चा में रहे और फिल्म इंडस्ट्री में कई लोगों के साथ इनका गहरा विवाद भी रहा सबसे पहले इनकी दूसरी शादी पर विवाद हुआ बताया जाता है कि हिमेश ने साल 1995 में कोमल से शादी की थी हलाकि शादी शुदा होते वे भी हिमेश टीवी एक्ट्रिस सोनिया के प्यार में गिरफतार हो गए रिपोर्ट्स की माने तो टीवी इंडस्ट्री में कई सीरियल्स में काम कर चुकी सोनिया हिमेश की पहली पतनी कोमल की बहुत अच्छी दोस्त रही ये हिमेश और कोमल की बिल्लिंग में ही रहा करती थी और उनके घर पर इनका अक्सर आना जाना भी लगा रहता था यहां तक की हिमेश और सोनिया की पहली मुलाकात भी हिमेश की पहली पतनी कोमल नहीं कराई थी हलाकि उस वक्त कोमल को ये अंदाजा भी नहीं था कि उनकी सहेली ही उनकी सौतन बन बैठेंगी मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक हिमेश और सोनिया ने साल 2006 में ही एक दूसरे को डेट करना शुरू कर दिया था जिसका अंदाजा कोमल को नहीं हुआ फिल्मी पर दे और टीवी पर अपने हुसन के जल्वे बिखेडने वाली सोनिया के प्यार में हीमेश इस कदर पागल हुए कि इन्होंने अपनी 22 साल पुरानी शादी को तोड़ने का फैसला कर लिया और साल 2017 में अपनी शादी शुदा जिंदेगी को खत्म करते हुए हिमेश ने कोमल को तलाक दे दिया बताया जाता है कि सोनिया कपूर के साथ करीब 12 साल तक रिलेशन्शिप में रहने के बाद हिमेश ने उनसे शादी करने का फैसला कर लिया जिसके बाद 11 माई 2018 को दोनों ने अपनी लोखन वाला स्थेथ अपार्टमेंट में गुपचुप तरीके से शादी कर ली जिसमें सिर्फ परिवार के सदस्य और कुछ करीबी दोस्तों को ही बिलाये गया था हिमेश से जुड़ी अगली कॉंट्रोवर्सी की बात करें तो साल 2007 में हिमेश ने बुर्का पहन कर अजमेर के मुईनिदीन चिष्टी दरगा का दौरा किया था जिसके बाद इन्हें लोगों की धार्मिक मावनाओं को टेस पहुचाने के लिए गुस्से और ट्रोल का शिकार होना पड़ा बाद में हिमेश ने इस पूरे मावले में सफाई देते हुए कहा कि ऐसा इन्होंने प्रशंसकों से बचने के लिए किया था हलाकि हिमेश के मावी मावने के बाद ये मामला थंडा हो गया हिमेश का विवाद बॉलिवूड म्यूजिक इंडस्ट्री के टॉप सिंगर सोनु निगम के साथ भी हो चुका है एक बार हिमेश ने सोनु के लिए ये कह दिया कि ये जानते हैं कि सोनु निगम कौन है वो छोटे स्टेज पर जाते हैं हलाकि इस पर जवाब देते हुए सोनू ने कहा कि हिमेश पागल हो गए है और हिमेश के साथ उनकी तुलना मजाक और अपमान है बताया जाता है कि तीखी टिपणियों का ये सिलसिला लंबा चला ऐसे ही एक और मामले में हिमेश का विबात गाई का आशा भोसले के साथ भी रहा दरसल हिमेश के गानों में नैजल टोन होने के लिए फिल्म इंडस्ट्री में इनकी खूब आलोचना होती रही एक कॉंसर्ट के दोरान जब इनके नाक से गाने की बात पर टिपणी की गई तो हिमेश ने आरडी बर्मन और कई बड़े कलाकारों का नाम लेते हुए कहा कि इंडस्ट्री के महान कलाकार भी तो नाक से गाते थे लेकिन उनके बारे में क्यों कोई बात नहीं करता इस पर आशा भोसले ने जवाब देते हुए कहा कि ये बात सुनकर उन्हें हिमेश को थपड़ मानने का मन कर रहा है हलाकि विबाद बढ़ता देख हिमेश ने इस मामले में सफाई पेश करते हुए कहा कि इनका इरादा आड़ी बर्मन पर सवाल खड़े करने का नहीं था बलकि इनका मतलब इस चीज से था कि कभी बर्मन साहब की गायकी पर सवाल नहीं उठे हलाकि हिमेश ने अपनी गल्ती मानते हुए माफी मांग ली हिमेश से जुड़ी अगली कॉंट्रोवर्सी की बात करें तो बोनी कपूर के साथ भी इनका गहरा विबाद रहा है एक एक्टर के रूप में अपनी पहली फिल्म आपका सुरूर में हिमेश ने बोनी कपूर की फिल्म मिलेंगे मिलेंगे का गाना तनहाईया जोड़ा था शुरुआत में हिमेश ने बोनी की फिल्म के लिए गाना तयार किया था लेकिन बाद में हिमेश ने इसे अपनी फिल्म के लिए इस्तिमाल करने का फैसला कर लिया मिलेंगे मिलेंगे के audio rights रखने वाली music company ने हिमेश रिशमिया पर copyright उलंगन का अरोप लगाया क्योंकि आपका सुरूर The Real Love Story के audio rights किसी दूसरी music company के पास थे और चुकि फिल्म पर कोई progress नहीं हो रही थी तो हिमेश ने इस गाने को अपने फिल्म के लिए इस्तेमाल करने का फैसला किया खैर फिल्म इंडस्ट्री के competitive environment में इतने कम समय में इतना नाम कमाना और सब की जुबान पर चर जाना कोई आसान काम नहीं है ये हिमेश का hard work और talent ही रहा जिसने श्रोताओं को इनका दीवाना बना दिया और आज भी fans इनके गाने repeat mode पर सुनते हैं बेबाक बॉलीवुड की team की तरफ से हिमेश रिशमिया को इनके upcoming projects के लिए धेरोशब कामना है तो दोस्तों आपको आज का हमारे विडियो कैसा लगा हमें comment section में जरूर बताएं साथ ही अगर आपके पास भी हिमेश रिशमिया से जुड़ी कोई interesting जानकारी हो तो वो भी हमारे साथ जरूर शेयर करें बॉलिवुड की किसे विबाग स्टोरी के साथ अगले विडियो में आपसे फिरोगी मुलाकात तब तक के लिए नमस्कार